Hello everyone, welcome to Shiksha Mantram. बच्चों, बाल महाभारत कथा में आज हम बात करेंगे इंद्रप्रस्थ की। तो क्या है इंद्रप्रस्थ? इंद्रप्रस्थ एक नगर का नाम है, जिसका निर्माण पांडवों ने करवाया था। तो यह नगर बड़ा ही खूबसूरत था, बहुत सुंदर। इसकी शान ऐसी थी कि सारा संसार उसकी प्रशंसा करता था। तो यह पांडवों की राजधानी थी। पांडव अपनी पत्नी द्रौपदी और माता कुंती के साथ इंद्रप्रस्थ में रहते थे। तो किस तरह से इंद्रप्रस्थ का निर्माण हुआ और इसके निर्माण में क्या-क्या बाधाएं आई, यह हम जानेंगे आज की कहानी में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पाठ इंद्रप्रस्थ। पर पहले अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप इसे पहले सब्सक्राइब कर दें और जिन लोगों ने इसे सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। द्रौपदी के स्वयंवर में जो कुछ हुआ था उसकी खबर जब हस्तिनापुर पहुंची तो विदुर बड़े खुश हुए। धृतराष्ट्र के पास दौड़े गए और बोले, पांडव अभी जीवित हैं। राजा द्रुपद की कन्या को स्वयंवर में अर्जुन ने प्राप्त किया है। पांचों भाइयों ने विधि पूर्वक द्रौपदी के साथ ब्याह कर लिया है और कुंती के साथ वे सब द्रुपद के यहाँ कुशल से हैं। यह सुनकर धृतराष्ट्र हर्ष प्रकट करते हुए बोले, भाई विदुर, तुम्हारी बातों से मुझे असीम आनंद हो रहा है। राजा द्रुपद की बेटी हमारी बहू बन गई है, यह बड़ा ही अच्छा हुआ। उधर दुर्योधन को जब मालूम हुआ कि पांडवों ने लाख के घर की भीषण आग से किसी तरह बचकर और एक बरस तक कहीं छिपे रहने के बाद अब पराक्रमी पांचाल राज की कन्या से ब्याह कर लिया है और अब वे पहले से भी अधिक शक्तिशाली बन गए हैं, तो उनके प्रति उसके मन में ईर्ष्या की आग और अधिक प्रबल हो उठी। दबा हुआ वैर फिर से जाग उठा। दुर्योधन और दुशासन ने शकुनी को अपना दुखड़ा सुनाया। मामा, अब क्या करें? अब तो द्रुपद कुमार धृष्टद्युम्न और शिखंडी भी उनके साथी बन गए हैं। उसके बाद कर्ण और दुर्योधन धृतराष्ट्र के पास गए और एकांत में उनसे दुर्योधन ने कहा, पिताजी, जल्दी ही हम ऐसा कोई उपाय करें जिससे हम सदा के लिए निश्चिंत हो सकें। धृतराष्ट्र ने कहा, बेटा, तुम बिल्कुल ठीक कहते हो, तुम ही बताओ अब क्या करना चाहिए। दुर्योधन ने कहा, तो फिर हमें कोई ऐसा उपाय करना चाहिए जिससे पांडव यहाँ आए ही नहीं, क्योंकि यदि वे इधर आए तो ज़रूर राज्य पर भी अपना अधिकार जमाना चाहेंगे। तो जैसा हमने पिछली कहानी में देखा था कि अर्जुन ने मछली की आंख को निशाना बनाकर द्रौपदी से ब्याह कर लिया था स्वयंवर जीतकर।
ठीक है, अब जैसे ही यह खबर हस्तिनापुर पहुँची तो दुर्योधन, कर्ण, दुशासन, शकुनी ये सभी चिंता में आ गए और उनको ये लगा कि पांडव अब पहले से अधिक शक्तिशाली हो गए हैं और अगर वे हस्तिनापुर दोबारा लौट आए तो वे राज्य की मांग करेंगे और दुर्योधन से उसका राज्य छिन जाएगा। तो वे सभी लोग इस बात से बचने का उपाय सोचने लगे। इस पर कर्ण को हँसी आ गई। उसने कहा, दुर्योधन, अब एक साल बाहर रहने और दुनिया देख लेने से उन्हें काफ़ी अनुभव प्राप्त हो चुका है। एक शक्ति संपन्न राजा के यहाँ उन्होंने शरण ली है। तिस पर उनके प्रति तुम्हारा वैरभाव उनसे छिपा नहीं है। इसलिए छल प्रपंच से अब काम नहीं बनेगा। आपस में फूट डालकर भी उनको हराना संभव नहीं। राजा द्रुपद धन के प्रलोभन में पड़ने वाले व्यक्ति भी नहीं है। लालच देकर उनको अपने पक्ष में करने का विचार बेकार है। पांडवों का साथ वे कभी नहीं छोड़ेंगे। द्रौपदी के मन में पांडवों के प्रति घृणा पैदा हो ही नहीं सकती। ऐसे विचार की ओर ध्यान देना भी ठीक नहीं है। हमारे पास केवल एक ही उपाय रह गया है और वह यह है कि पांडवों की ताकत बढ़ने से पहले उन पर हमला कर दिया जाए। कर्ण तथा अपने बेटों की परस्पर विरोधी बातें सुनकर धृतराष्ट्र इस बारे में कोई निर्णय नहीं ले सके। वे पितामह भीष्म तथा आचार्य द्रोण को बुलाकर उनसे सलाह मशविरा करने लगे। पांडु पुत्रों के जीवित रहने की खबर पाकर पितामह भीष्म के मन में भी आनंद की लहरें उठ रही थी। तो दुर्योधन, मामा शकुनी, दुशासन और कर्ण ये सभी मिलकर पांडवों से बचने का उपाय सोच रहे थे। यानी कि पांडवों को किस तरह से हस्तिनापुर आने से रोका जाए या ऐसा कौन सा रास्ता है जिससे पांडव शक्तिशाली ना बन सकें और उन्हें दोबारा राज्य न देना पड़े। तो कई तो सभी लोगों ने इसमें अपने अपने मत सुझाए। तो कर्ण को इस पर हँसी आ गई और उसने कहा कि इसका केवल एक ही रास्ता है कि पांडवों के ऊपर हमला कर दिया जाए। लेकिन धृतराष्ट्र इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं थे और उन्होंने यह सोचा कि पितामह भीष्म और आचार्य द्रोण से सलाह ली जाए और जैसा वो कहें फिर वैसा किया जाए। भीष्म ने कहा, बेटा, वीर पांडवों के साथ संधि करके आधा राज्य उन्हें दे देना ही उचित है। आचार्य द्रोण ने भी यही सलाह दी। अंग नरेश कर्ण भी इस अवसर पर धृतराष्ट्र के दरबार में उपस्थित था। पांडवों को आधा राज्य देने की सलाह उसे बिल्कुल अच्छी न लगी। दुर्योधन के प्रति कर्ण के हृदय में अपार स्नेह था। इस कारण द्रोणाचार्य की सलाह सुनकर उसके क्रोध की सीमा न रही। वह धृतराष्ट्र से बोला, राजन, मुझे यह देखकर बड़ा आश्चर्य हो रहा है कि आचार्य द्रोण भी आपको ऐसी कुमंत्रणा देते हैं। राजन, शासकों का कर्तव्य है कि मंत्रणा देने वालों की नीयत को पहले परख लें, फिर उनकी मंत्रणा पर ध्यान दें।
कर्ण की इन बातों से द्रोणाचार्य क्रोधित हो गरज कर बोले, दुष्ट कर्ण, तुम राजा को गलत रास्ता बता रहे हो। यह निश्चित है कि यदि राजा धृतराष्ट्र ने मेरी तथा पितामह भीष्म की सलाह ना मानी और तुम जैसों की सलाह पर चले तो फिर कौरवों का नाश होने वाला है। इसके बाद धृतराष्ट्र ने धर्मात्मा विदुर से सलाह ली। विदुर ने कहा, हमारे कुल के नायक भीष्म तथा आचार्य द्रोण ने जो बताया है, वही श्रेयस्कर है। कर्ण की सलाह किसी काम की नहीं है। तो इस प्रकार भीष्म, आचार्य द्रोण और विदुर सभी पांडवों को आधा राज्य देने के पक्ष में थे, ताकि युद्ध ना हो और कौरव विनाश से बच सकें। अंत में सब सोच विचार कर धृतराष्ट्र ने पांडु के पुत्रों को आधा राज्य देकर संधि कर लेने का निश्चय किया और पांडवों को द्रौपदी तथा कुंती सहित सादर लेवा लाने के लिए विदुर को पांचाल देश भेजा। विदुर पांचाल देश को रवाना हो गए। पांचाल देश में पहुंचकर विदुर ने राजा द्रुपद को अमूल्य उपहार भेंट करके उनका सम्मान किया और राजा धृतराष्ट्र की तरफ़ से अनुरोध किया कि पांडवों को द्रौपदी सहित हस्तिनापुर जाने की अनुमति दें। विदुर का अनुरोध सुनकर राजा द्रुपद के मन में शंका हुई। उनको धृतराष्ट्र पर विश्वास न हुआ। सिर्फ़ इतना कह दिया कि पांडवों की जैसी इच्छा हो, वही करना ठीक होगा। तब विदुर ने माता कुंती के पास जाकर अपने आने का कारण उन्हें बताया। कुंती के मन में भी शंका हुई कि कहीं पुत्रों पर फिर कोई आफत न आ जाए। विदुर ने उन्हें समझाया और धीरज देते हुए कहा, देवी, आप निश्चिंत रहें। आपके बेटों का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा। वे संसार में खूब यश कमाएँगे और विशाल राज्य के स्वामी बनेंगे। आप सब बेखटके हस्तिनापुर चलिए। आखिर द्रुपद राजा ने भी अनुमति दे दी और विदुर के साथ कुंती और द्रौपदी समेत पांडव हस्तिनापुर को रवाना हो गए। उधर हस्तिनापुर में पांडवों के स्वागत की बड़ी धूमधाम से तैयारियाँ होने लगीं। जैसा कि पहले ही निश्चय हो चुका था कि युधिष्ठिर का यथाविधि राज्याभिषेक हुआ और आधा राज्य पांडवों के अधीन किया गया। राज्याभिषेक के उपरांत युधिष्ठिर को आशीर्वाद देते हुए धृतराष्ट्र ने कहा, बेटा युधिष्ठिर, मेरे अपने बेटे बड़े दुरात्मा हैं। एक साथ रहने से संभव है कि तुम लोगों के बीच वैर बढ़े। इस कारण मेरी सलाह है कि तुम खांडव प्रस्थ को अपनी राजधानी बना लेना और वहीं से राज करना। खांडव प्रस्थ वह नगरी है जो पुरु, नहुष एवं ययाति जैसे हमारे प्रतापी पूर्वजों की राजधानी रही है। हमारे वंश की पुरानी राजधानी खांडव प्रस्थ को फिर से बसाने का यश और श्रेय तुम्ही को प्राप्त हो। तो इस प्रकार विदुर पांचाल देश जाकर पांडव, द्रौपदी और कुंती इन लोगों को सम्मानपूर्वक हस्तिनापुर में वापस ले आते हैं। यहाँ आकर युधिष्ठिर का राज्याभिषेक होता है, लेकिन धृतराष्ट्र उनके सामने यह प्रस्ताव रखते हैं कि यहाँ से आधा राज्य लेकर वे खांडवप्रस्थ को अपनी राजधानी बना लें। अब खांडवप्रस्थ कैसा था, इसका वर्णन हम देखते हैं। धृतराष्ट्र के मीठे वचन मानकर पांडवों ने खांडवप्रस्थ के भग्नावशेषों पर, जो कि उस समय तक निर्जन वन बन चुका था, निपुण शिल्पकारों से एक नए नगर का निर्माण कराया। सुंदर भवनों, अभेद्य दुर्गों आदि से सुशोभित उस नगर का नाम इंद्रप्रस्थ रखा गया। इंद्रप्रस्थ की शान एवं सुंदरता ऐसी हो गई कि सारा संसार उसकी प्रशंसा करते न थकता था। अपनी राजधानी में द्रौपदी और माता कुंती के साथ पाँचों पांडव तेईस बरस तक सुखपूर्वक जीवन बिताते हुए न्यायपूर्वक राज्य करते रहे। तो इस प्रकार पांडवों को एक निर्जन वन दिया जाता है और उनसे कहा जाता है, अब इसको अपनी राजधानी बनाओ और यहीं से राज्य करो। लेकिन फिर भी पांडव धैर्य अपनाते हैं और खांडवप्रस्थ को इंद्रप्रस्थ में बदल देते हैं, जहाँ पर कि बहुत सुंदर सुंदर भवनों का निर्माण कराया जाता है और बहुत से दुर्गों का निर्माण कराया जाता है और इसे एक बहुत ही खूबसूरत नगर में परिवर्तित वे लोग कर देते हैं। तो चलिए अब हम इस पाठ का एक बार रिवीजन कर लेते हैं इन छोटे छोटे प्रश्नों के माध्यम से। प्रश्न एक, पांडवों की कुशलता जानकर दुर्योधन ईर्ष्या की आग में क्यों जलने लगा? दुर्योधन को जब मालूम हुआ कि पांडवों ने लाख के घर की भीषण आग से किसी तरह बचकर और एक बरस तक कहीं छिपे रहने के बाद अब पराक्रमी पांचाल राज की कन्या से ब्याह कर लिया है और अब वे पहले से भी अधिक शक्तिशाली बन गए हैं तो उनके प्रति उसके मन में ईर्ष्या की आग और अधिक प्रबल हो उठी। प्रश्न दो, दुर्योधन ने एकांत में धृतराष्ट्र से क्या कहा? इसका उत्तर है, दुर्योधन ने धृतराष्ट्र से कहा, पिताजी, जल्दी ही हमें कोई ऐसा उपाय करना चाहिए जिससे हम सदा के लिए निश्चिंत हो जाएँ। प्रश्न तीन, कर्ण ने दुर्योधन को क्या सलाह दी? इसका उत्तर है, कर्ण ने दुर्योधन को पांडवों पर हमला करने की सलाह दी। प्रश्न चार, भीष्म और आचार्य द्रोण ने धृतराष्ट्र को क्या सलाह दी?
इसका उत्तर है, भीष्म और आचार्य द्रोण दोनों ने ही धृतराष्ट्र को पांडवों को आधा राज्य देने की सलाह दी। प्रश्न पाँच, धृतराष्ट्र ने पांडवों को द्रौपदी तथा कुंती सहित लिवा लाने के लिए किसे और कहाँ भेजा? इसका उत्तर है, धृतराष्ट्र ने पांडवों को द्रौपदी तथा कुंती सहित लिवा लाने के लिए विदुर को पांचाल देश भेजा। तो बच्चों, आशा करते हैं कि आज की कहानी आपको ठीक तरह से समझ में आई होगी। तो मिलते हैं एक नई कहानी में नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।